दोस्तों, Bihar post matric scholarship 2023-24 के लिए ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो चुका है, जिसमें 2 लाख रुपए तक पैसे मिलते हैं। और इस post matric scholarship का जो ऑनलाइन अप्लाई है वो शुरू कब से हुआ है, इसका लास्ट डेट क्या है, post matric scholarship के लिए आवेदन करने में, ऑनलाइन करने में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, किस किस क्लास और किस किस कोर्स में पढ़ने वाले बच्चे, किस किस कैटेगरी के बच्चे इसको अप्लाई कर पाएंगे, और सबसे बड़ी बात कि इसमें वह कौन सी गलतियाँ हैं जिनको नहीं करना है, जिन गलतियों की वजह से post matric scholarship का पैसा नहीं आ पाता, जिनसे आपको बचना है, वो सारी बातें मैं बहुत विस्तार से आपको बताने वाला हूं। सिंपली इसके लिए आपको गूगल में सर्च करना है SkyLight Study और सबसे ऊपर यहां पर जो रिजल्ट आएगा उसको क्लिक करके ओपन कर लेना है। जब ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा तो आपके सामने ऊपर में ही एक पोस्ट नजर आएगा, यहां पर देख सकते हैं आप, Bihar post matric scholarship 2023-24 ऑनलाइन शुरू, लास्ट डेट, आवश्यक डॉक्यूमेंट, सब कुछ। तो सिंपली इस पर आपको क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। और जब ये पेज ओपन हो जाए, जब ये वेबसाइट का ये पेज ओपन हो जाए तो यहाँ पर आपको सारे सवालों का जवाब, ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक, सब कुछ मिल जाएगा। सबसे पहली बात आप ये जान लीजिए कि ये पोस्ट मैट्रिक का मतलब ही होता है मैट्रिक के बाद आगे की पढ़ाई करने वाले छात्रों के लिए। मतलब जो बच्चे अभी मैट्रिक में हैं, टेंथ में हैं, मैट्रिक का एग्जाम उन्होंने नहीं दिया, टेंथ पास अभी नहीं हुए हैं, उन बच्चों को छोड़ देना है, ऐसे बच्चे अप्लाई नहीं करेंगे। और मैट्रिक यानी टेंथ के बाद चाहे आप एलेवंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, B A, B S C, B com part one two three में हो, सब के लिए बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें देखिए आपको यहाँ पर स्पष्ट बताया भी गया है कि कौन-कौन सा कोर्स करने वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैट्रिक के बाद जैसे कि इलेवन ट्वेल्व में पढ़ते हो, B A, B S C, B com, चाहे पार्ट वन में हो, टू में हो, थ्री में हो, बी एड करने वाले फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, डी एल एड करने वाले फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, या फिर M A, M S C, M com करने वाले चाहे किसी भी ईयर में हो, first year, second year, polytechnic यानी कि, अ, आपका जो टेक्निकल कोर्स है उसमें हो, आप किसी भी साल में हो, या फिर आपका जो है इसके अलावा बीई, बीटेक, बी फार्मा, कुछ भी, अगर मैट्रिक से ऊपर कोई भी कोर्स आप कर रहे हैं, किसी भी साल में पढ़ रहे हैं, कोई भी आपका ईयर चल रहा है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और पैसे इसमें अच्छे खासे मिलते हैं, जिसकी मैं जानकारी आपको आगे देने वाला हूं। अब रहा कि ये कैटेगरी कौन कौन सी कैटेगरी के बच्चे इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, तो जो बच्चे बी सी टू कैटेगरी के हैं, आ, जिसको हम लोग पिछड़ा वर्ग भी कहते हैं, और फिर जो बी सी वन के बच्चे हैं जिनको अत्यंत पिछड़ा वर्ग भी कहते हैं, फिर एस सी कैटेगरी के बच्चे और एस टी यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कैटेगरी के बच्चे भी post matric scholarship 2023-24 के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान ये रखना है कि जनरल कैटेगरी यानी सामान्य कोटि के बच्चे ये स्कॉलरशिप अप्लाई नहीं कर सकते, यानी जनरल को छोड़कर बाकी सभी जातियों के बच्चे ये स्कॉलरशिप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई कब से शुरू हुआ, तो यहां पर उसका स्पष्ट जवाब दिया गया है कि post matric scholarship के लिए 15 नवंबर 2023 से ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो चुका है। मैट्रिक पास कर चुके बच्चे अगर आगे पढ़ रहे हैं तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रहे कि मैट्रिक पास करने के बाद, टेंथ पास करने के बाद आगे किसी भी क्लास में, किसी भी कोर्स में आपका पढ़ते रहना जरूरी है।
स्टडी अगर कर रहे हैं तो ही अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर रहे हैं तो फिर अप्लाई आप नहीं कर सकते। पढ़ाई छोड़ चुके हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। लास्ट डेट की बात करें तो post matric scholarship के लिए ऑनलाइन करने का, अप्लाई करने का लास्ट डेट 31 दिसंबर 2023 तक रखा गया है। मतलब आपको 31 दिसंबर 2023 से पहले पहले हर हाल में post matric scholarship के लिए अप्लाई कर देना होगा, उसके बाद अप्लाई आप नहीं कर पाइएगा। और दूसरी बात यह भी है कि लास्ट डेट जब करीब आता है ना तो ये वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा जाम चलने लगता है, इसलिए आपको पहले अप्लाई कर लेना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। और अभी भी वैसे काफ़ी टाइम है, कोई डॉक्यूमेंट आपके पास अगर नहीं भी हो तो आप उसको बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए किस किस कैटेगरी और किस किस कोर्स को करने वाले बच्चों को कुल कितने पैसे मिलेंगे उसकी स्पष्ट जानकारी यहाँ पर दी गई है। अगर कोई बच्चा 11 या 12 में है तो उसको दो हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर कोई बच्चा B A, B S C, B com में पढ़ रहा है, चाहे पार्ट वन में हो, टू में हो, थ्री में हो, तो उसको पाँच हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर कोई M A, M S C, M com कर रहा है तो उसको पाँच हज़ार मिलेंगे, चाहे वो फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो या थर्ड ईयर हो। अगर कोई आईटीआई कर रहा है तो उसको भी पाँच हज़ार मिलेंगे। और अगर कोई डिप्लोमा यानी पॉलिटेक्निक वगैरह कर रहा है तो उसको पॉलिटेक्निक या समकक्ष या इक्विवेलेंट कोई भी कोर्स हो, टेक्निकल कोर्स में दस हज़ार प्रतिवर्ष मिलेगा आपको। और अगर बीई बीटेक यानी इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिलते हैं। अब आगे देखिए, यहाँ पर कह दिया गया कि अगर आप भारतीय प्रबंधन संस्थान बोधगया से पढ़ रहे हैं तो पचहत्तर हज़ार रुपये मिलेंगे। वहीं अगर आप किसी अन्य प्रबंधन संस्थान जैसे कि चंद्रगुप्त प्रबंधन संस्थान या ललित नारायण से पढ़ रहे हैं तो 4 लाख रुपए मिलेंगे। आईआईटी पटना से पढ़ने वालों को 2 लाख रुपए और एनआईटी पटना से पढ़ने वालों को एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे। काफ़ी ज़्यादा पैसे मिलते हैं और मिलते हैं, गलतियां बस वो नहीं करनी है जो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। देखिए इसमें गलती कौन सी नहीं करनी है मैं आगे बताऊंगा। अभी फिलहाल हम जान लेते हैं कि इसमें अप्लाई करने के लिए डॉक्यूमेंट क्या क्या लगता है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको मैट्रिक का मार्कशीट या मैट्रिक का सर्टिफिकेट लगेगा। ये लगता इसलिए है कि आपके डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ हो सके कि आपका डेट ऑफ बर्थ सही है। इसके बाद आवासीय प्रमाण पत्र, फिर आय प्रमाण पत्र और फिर कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ेगी। अब इसमें याद रखिएगा कि आय प्रमाण पत्र आपका एक साल के अंदर का बना होना चाहिए। एक साल से ज़्यादा अगर उसका बने हुए हो गया है तो फिर वो एक्सपायर हो गया, आपको नया बनवाना पड़ेगा। टाइम काफ़ी है, आप बनवा सकते हैं। बोनाफाइड सर्टिफिकेट यहाँ से आप फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं या फिर जहाँ आप जिस कॉलेज में पढ़ रहे हैं वहाँ से भी आपको एक फॉर्मेट पर आपको बना करके मिलेगा। याद रखिए कि उस फॉर्मेट में अपना डिटेल भर करके और जहाँ से आप पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे इलेवन में हो, ट्वेल्व में हो, B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, कहीं भी पढ़ रहे हो, जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं, जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं, वहाँ से बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको लेना है। उस पर वहाँ के प्रिंसिपल से, हेडमास्टर से साइन मोहर करवा लेना है, उसको अपलोड करना पड़ता है। फिर फी रिसिप्ट, आप फिलहाल जिस कोर्स में पढ़ रहे हैं उसका फी रिसिप्ट यानी रसीद, एडमिशन कराने के बाद जो रसीद आपको मिली थी वो रसीद भी आपको अपलोड करना पड़ता है। और लास्ट एग्जाम पास यानी अभी जो कोर्स आप कर रहे हैं, अभी आप जो पढ़ाई कर रहे हैं, उसके पहले आपने आखिरी बार कौन सा एग्जाम पास किया था उसका मार्कशीट भी अपलोड करना पड़ता है। इतने डॉक्यूमेंट आपको स्कैन करके अपलोड करने पड़ते हैं। यहाँ पर देखिए डेट की जानकारी स्पष्ट दी गई है कि post matric scholarship 2023-24 के लिए 15 नवंबर से 31/12/2023 तक डेट रखा गया है। अब वो दो सावधानियां जिनसे पैसा आने में दिक्कत होती है, वो ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद भी पैसे नहीं आते, वो कौन सी है मैं आपको बताता हूँ। पहला तो ये कि आपका आय प्रमाण पत्र एक साल के अंदर का होना ज़रूरी है, तभी आपका पैसा आएगा। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपका जो आधार है वो बैंक सीडेड होना चाहिए। आधार बैंक सीडेड होगा तभी आपका पैसा आएगा, क्योंकि आप जब अकाउंट नंबर यहाँ डालेंगे, अगर वो आधार से सीडेड नहीं होगा तो आप लाख ऑनलाइन करके इंतज़ार करते रहें, पैसा नहीं आएगा। तो बैंक अकाउंट आपका आधार सीडेड होना चाहिए। ये आधार सीडिंग क्या होता है, बैंक अकाउंट को आधार सीडेड कैसे करते हैं, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, वीडियो भी बना हुआ है, सब कुछ डिटेल दिया हुआ है। कैसे चेक करना है कि हमारा अकाउंट आधार सीडेड है कि नहीं है, और अगर आधार सीडेड नहीं है तो कैसे सीडेड करवाना है, सीडिंग कैसे करवाना है, वो सारी प्रक्रिया आप उस लिंक पर जाकर के देख सकते हैं। अब अप्लाई करने की बात करें तो यहाँ पर देखिए अप्लाई करने का सारा लिंक नीचे यहाँ पर दे दिया गया है आपकी सुविधा के लिए। सबसे पहले आपको करना पड़ता है क्या, तो न्यू रजिस्ट्रेशन, और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आता है यूजर आईडी और पासवर्ड। उसके बाद आपको लॉग इन करना पड़ता है, उसके बाद फाइनल सबमिट करना पड़ता है। अगर यूजर आईडी पासवर्ड भूल गए हैं पोस्ट मैट्रिक का तो आप उसको दोबारा भी मंगा सकते हैं, और उन सब का लिंक यहाँ पर दिया गया है। सारे लिंक्स का उपयोग करके आपको अपना ये post matric scholarship 2023-24 के लिए अप्लाई कर देना है। तो जितनी जल्दी हो सके अप्लाई कीजिए। कोई समस्या हो, कोई डाउट हो तो हमसे कमेंट करके पूछिए। पैसा ज़रूर मिलता है, बस सावधानियां जो मैंने बताया आपको वो अपनाना होगा, और उसके बावजूद अगर कोई डाउट बच जाता है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।